नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होना चाहिए महाराष्ट्र और हरियाणा के विधानसभा चुनाव खत्म हो चुके हैं और उत्तर प्रदेश में भी 11 सीटों पर उपचुनाव हुए हैं। आज इस वीडियो में हम एग्जिट पोल के माध्यम से जानेंगे उत्तर प्रदेश के प्रत्येक 11 सीटों पे कौन कहां से जीत रहा, साथ में 11 सीटों में किसका पलड़ा भारी है। उससे पहले हमको यहां पे पता होना चाहिए 11 सीटों में से 9 सीटों पर बीजेपी पहले जीती थी, लेकिन यहाँ पे 11 सीटों पर फिर से उपचुनाव हुआ। उपचुनाव में नतीजे क्या कहते हैं, क्या बीजेपी फिर से जो 9 सीटें थी उनको बचाने में कामयाब हो पाती है या फिर 11 में से 11 सीटें यहाँ पे जीत पाती है। उससे पहले हम आपसे बताना चाहते हैं, अगर जो आप सबसे पहले चुनाव से के अपडेट चाहते हैं, चाहे वो महाराष्ट्र चुनाव हो चाहे वो हरियाणा चुनाव हो, तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और उत्तर प्रदेश के चुनाव के नतीजे भी आपको सबसे पहले यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव उपचुनाव की, जिसमें सबसे ज़्यादा जो वोटिंग हुई वो jalalpur सीट पर हुई, जिसमें 59% वोटिंग हुई। वही बात करें सबसे कम वोटिंग परसेंटेज की, वो Lucknowcant में सबसे कम वोटिंग परसेंटेज रहा, जहां पे 28.53% वोटिंग हुई। बात करें कुल 11 सीटों के लिए 46.66% मतदान हुआ। अब बात कर लें अलग अलग सीटों की, तो Lucknowcant कुछ वीआईपी सीट है जिसमें Lucknowcant और आपकी rampur विधानसभा सीट आ जाती है। तो Lucknowcant की बात करें तो यहाँ से बीजेपी के उम्मीदवार सुरेश तिवारी और एसपी से आशीष चतुर्वेदी, bsp से अरुण द्विवेदी मैदान में थे। बात करें Lucknowcant से सुरेश तिवारी का पलड़ा भारी है तथा इनका टक्कर एसपी के आशीष चतुर्वेदी से कड़ा टक्कर देखने को माना जा रहा है। लेकिन यहाँ पे बात करें बीजेपी Lucknowcant से चुनाव जीत सकती है। उसके बाद बात करें ghoshi सीट से, तो यहाँ पे बीजेपी के विजय कुमार, एसपी के सुधाकर और bsp के अब्दुल कयूम के बीच यहाँ पे मुकाबला हो रहा है। लेकिन बात करें ghoshi सीट, यहाँ पे बीजेपी के विजय कुमार और एसपी के सुधाकर के बीच कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है। नेक्स्ट बात करें jaidpur सीट की, तो jaidpur सीट में बीजेपी से अम्बरीश रावत, कांग्रेस से तनुज पुनिया और एसपी से गौरव रावत है। और प्रीवियसली बात करें यह सीट बीजेपी के पास थी, लेकिन यहाँ पे बीजेपी से अम्बरीश रावत बढ़त बनाए हुए हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे बीजेपी के अम्बरीश रावत को टक्कर एसपी के गौरव रावत से नहीं बल्कि यहाँ पे कांग्रेस के तनुज पुनिया से टक्कर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करें हम govindnagar सीट की, तो govindnagar से बीजेपी से सुरेंद्र मैथानी मैदान में है, एसपी से सम्राट विकास, bsp से देवी प्रसाद मैदान में है। और अगर जो हम बात करें govindnagar सीट से, तो यहाँ पे बीजेपी के सुरेंद्र मैथानी मैदान मार सकते हैं या फिर जीत सकते हैं। इनको टक्कर मिल रही है एसपी के सम्राट विकास से। नेक्स्ट अगर जो हम बात करें प्रतापगढ़ सीट से, तो एसपी से ब्रिजेश वर्मा और बात करें अपना दल से राजकुमार पाल। प्रीवियसली यह सीट बीजेपी के अपना दल के पास थी, लेकिन इस बार यह सीट ब्रिजेश वर्मा एसपी के निकाल सकते हैं और इनको जो टक्कर दे रहे हैं राजकुमार पाल अपना दल से दे रहे हैं और बीजेपी के सहयोगी पार्टी है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात करें manikpur सीट से, बीजेपी के आनंद शुक्ला, bsp के राजनारायण, एसपी के डॉक्टर निर्भय सिंह। यहाँ पे जो टक्कर है डॉक्टर निर्भय सिंह और आनंद शुक्ला के बीच कड़ी टक्कर देखी जा सकती है। रामपुर सीट की बात करें, बहुत ही वीआईपी सीट है। आजम खान यहाँ से विधानसभा विधायक थे, लेकिन फिर से आजम खान चुनाव लड़े सांसद की सीट के लिए और वहाँ से वो जीत गए। उसके बाद ये सीट खाली हो गई। अब रामपुर सीट से सपा से तंजीन फातिमा है और बीजेपी से भरत भूषण। यहाँ पे जो टक्कर देखी जाए, कोई टक्कर नहीं होगा वैसे बात करें, लेकिन टक्कर अगर जो दे रहे हैं तंजीन फातिमा को तो भरत भूषण दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये सीट सपा आसानी से निकाल ले जाएगी। क्योंकि बात करें अगर जो हम रामपुर में 57% मुस्लिम आते हैं। और यहाँ पे बात करें नेक्स्ट सीट की, balha में बीजेपी से सरोज सोनकर और एसपी से किरण भारती का टक्कर देखा जा रहा है। नेक्स्ट बात करें jalalpur सीट की, तो jalalpur सीट में बात करें 59% मतदान हुआ है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा 11 सीट में मतदान jalalpur सीट में हुआ है। यहाँ से बीजेपी के डॉक्टर राजेश सिंह, एसपी की bsp की डॉक्टर छाया वर्मा के बीच टक्कर देखा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे राजेश सिंह का पलड़ा भारी माना जा रहा है। नेक्स्ट बात करें gangoh सीट से बीजेपी के कीरत सिंह और एसपी के इंदर सिंह के बीच टक्कर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर जो हम बात करें iglas सीट से, तो bsp के अभय कुमार, बीजेपी के राजकुमार के बीच कड़ा टक्कर देखने को मिल रहा है। अगर जो हम इन सीटों को नतीजों में कन्वर्ट करें तो यहाँ पे सबसे बड़ा यहाँ पे देखने को मिल रहा है आंकड़ा, जो बीजेपी 9 सीट जीती थी इन 11 में से, लेकिन यहाँ पे बीजेपी को नुकसान हो रहा है। बीजेपी 5 से 6 सीट जीत सकती है यहाँ पे विधानसभा उपचुनाव के 11 सीटों में से। वहीं पे बात करें एसपी को 4 से 5 सीटें मिल सकती हैं और सबसे ज़्यादा जो नुकसान हो रहा है bsp को हो रहा है। यहाँ पे एक भी सीट निकालने में कामयाब नहीं हो पा रही है और यहाँ पे कांग्रेस को एक सीट मिल सकती है, 0 से 1 सीट के बीच में कांग्रेस यहाँ पे बन रहा है। तो दोस्तों मैंने फिर से बोलना चाहता हूँ, अगर जो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर आपको चुनाव के नतीजों की सबसे पहले अपडेट यहाँ पर देखने को मिलेगी। चलिए इस वीडियो को खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।